ऐसी कंडीशन में डेथ भी हो जाती है।
सिस्टर का नाम रेखा है और ये वेरके के रहने वाले हैं। और ये सिस्टर की गवाही जे इनके बेटे की जे बता रहे कि आज से दो हफ्ते पहले इसके बेटे को बहुत तेज फीवर हो गया था। जब ये सिस्टर डॉक्टर के पास गए, डॉक्टर ने चेकअप किया तो उसको ती, 103 बुखार था और इसको इनके बेटे को कोई भी होश नहीं थी, इनकी पूरी बॉडी नीली पड़ गई थी, उनके बेटे के मुंह से झाग भी निकल रही थी और इन्होंने बताया कि इसके हाथ पांव के जो कुंड थे वो भी मुड़ गए थे, जिसके कारण ये काफ़ी परेशान थे। और डॉक्टर ने इनको कहा कि आप इसको हॉस्पिटल में ले जाओ। और जिस सिस्टर ने बताया कि इनको प्रभु के ऊपर जो विश्वास करते थे और जिस सिस्टर उस दिन संडे की मीटिंग थी और जिस सिस्टर ने बताया कि ये मीटिंग में आ गए, क्योंकि ये बता रहे कि इसके हालात आने का कारण ये था कि ये सिस्टर एक महीने से संगति में नहीं थी आ रहे, क्योंकि ये एक साल से प्रभु के ऊपर विश्वास कर रहे थे। और इन्होंने बताया कि जब ये पैदा हुआ था उस समय भी इस बेटे को यही प्रॉब्लम थी और जब इन्होंने प्रभु की सच्चाई को जाना और विश्वास किया तो परमेश्वर ने उस समय इस बच्चे को आज़ाद किया था इस प्रॉब्लम से। पर जैसे ही ये सिस्टर एक महीने से संगति में नहीं आए, फिर से यही हालात इस बेटे की बॉडी पर आ गया, जिसके कारण ये बहुत परेशान हो चुकी सिस्टर। पर इनको विश्वास था कि अगर पहले परमेश्वर ने इसको अच्छा किया तो आज भी परमेश्वर कर सकते हैं। जैसे जो सिस्टर संगति में आए और जिस सिस्टर ने मीटिंग को पूरा अटेंड किया और ये बता रहे कि जैसे प्रभु के दास मास प्रेयर कर रहे थे, इन्होंने विश्वास किया और प्रार्थना में बने रहे, उसी समय प्रभु की ग्रेस ने इस बच्चे को टच किया, जो बिल्कुल इस बच्चे को होश नहीं थी। परमेश्वर ने उसी समय इसको पूरी तरह से इस प्रॉब्लम से आजाद कर दिया। और आज ये सिस्टर बहुत खुश है कि परमेश्वर ने इनके बेटे को संभाल कर रखा है। इस गवाही के लिए जब परमेश्वर का धन्यवाद।
ਬੱਚੇ ਤਾਂ ਯਹੋਵਾ ਵੱਲੋਂ ਮਿਲਦੇ ਮੀਰਾਸ ਹੈ।
सुनो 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 सुनो, कितने लोगों ने इस गवाही में एक पॉइंट था, कितने लोगों को समझ आया? हालात किस कारण इनके बच्चे में के ऊपर आया? जो हालात इनके बच्चे के ऊपर आया वो किस कारण आया? किस कारण आया? कितनों ने सुना ध्यान से? किस कारण आया ये हालात? बोलो, किस कारण आया? ऊंचा बोलो। क्या ना करने से? संगति में बने न रहने के कारण ये हालात इनके बच्चे के ऊपर आया। इतना फीवर 103, बड़े आदमी को भी जो सियाना है उसको भी अगर 103 बुखार हो जाए तो उसकी भी कंडीशन बहुत ज्यादा खराब हो जाती। और ये तो छोटा बच्चा है। बोलो क्या आपने सुना ना अभी इसके मुंह में
ਰੱਖਦੇ ਸੀ ਕਿ ਇਹਨੂੰ ਦੰਦਲ ਨਾ ਪੈ ਜਾਵੇ।
यहाँ सुन, सामने देखो, मुंह में ये बोल रहे हैं कि ऐसे उंगल डाल के रखते थे कि दंदन समझ देना वो ना पड़ जाए, इसका सांस लेना क्या ना हो जाए, बंद ना हो जाए। समझ आ रही है? कहीं कुछ हो ना जाए। और मुंह में झाग आ रही थी। कितनी कंडीशन डॉक्टर के पास लेके उसने कहा नहीं नहीं मेरे बस की बात नहीं, आप हॉस्पिटल लेकर जाओ। समझ आ रही?
ਪਾਪਾ ਜੀ ਪਹਿਲਾ ਸਵਾ ਮਹੀਨਾ ਵੀ ਮੈਂ ਹਸਪੀਟਲ ਕੱਟਿਆ ਤੇ ਉਸ ਤੋਂ ਬਾਅਦ 6 ਮਹੀਨੇ ਬਾਅਦ ਫਿਰ ਹਸਪੀਟਲ ਹੀ ਗਏ ਔਰ ਡਾਕਟਰਾਂ ਨੇ ਕਿਹਾ ਹੈ ਕਿ ਇਹ 5 ਸਾਲ ਤੱਕ ਰਾ- ਇਹਦਾ ਪੂਰਾ ਇਹੀ ਹਾਲ ਰਹੇਗਾ ਤੇ ਪੂਰਾ 5 ਸਾਲ ਤੱਕ ਰਿਹਾ ਮੈਡੀਸਿਨ ਦਾ ਕੋਰਸ ਕਰਵਾਇਆ।
पहले भी।
ਉਸ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਫਿਰ ਹੁਣ ਆਹ ਸਾਲ ਬਾਅਦ ਮਤਲਬ ਕਿ ਫੇਰ ਹੋ ਗਿਆ। ਜਦੋਂ ਤੋਂ ਅਸੀਂ ਪਰਮੇਸ਼ਰ ਨੂੰ ਜਾਣਿਆ ਉਦੋਂ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਮੇਰਾ ਬੱਚਾ ਬਿਲਕੁਲ ਠੀਕ ਸੀ।
अच्छा ये सुनो सुनो सुनो।
ਫਿਰ ਸੰਗਤੀ ਤੋਂ ਆਉਣਾ ਮੈਂ ਬੰਦ ਹੋ ਗਈ।
अच्छा, डॉक्टर ने कहा कि ये पहले भी ऐसे सेम ऐसे कंडीशन इसकी खराब होगी और बीमार हो गया। उसने कहा ये ये इसका ट्रीटमेंट पांच साल तक चलेगा, ऐसे बोला था।
ਹਾਂਜੀ ਅ, ਪਾਸਟਰ ਜੀ ਹੁਣ ਤਾਂ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਕਿਹਾ ਕਿ ਇਹਦਾ ਪੂਰਾ ਮਤਲਬ ਕਿ ਪੂਰੀ ਲਾਈਫ ਹੀ ਇਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਹੋਏਗੀ। ਹੁਣ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਫੇਰ ਕਿਹਾ ਇੱਕ ਸਾਲ ਤੱਕ ਇਹਦਾ ਫੇਰ ਕੋਰਸ ਕਰਾਓ ਤੇ ਮੈਂ ਉਸ ਦਿਨ ਕਿਸੇ ਵੀ ਤਰ੍ਹਾਂ ਰਾਤ ਤੇ ਕੱਢ ਲਈ ਪਰ ਮੈਂ ਅਗਲੇ ਦਿਨ ਇਹੋ ਕਿਹਾ ਕਿ ਮੈਂ ਪਰਮੇਸ਼ਰ ਦੀ ਸੰਗਤੀ 'ਚ ਜਾ ਰਹੀ ਹਾਂ ਔਰ ਪਰਮੇਸ਼ਰ ਮੇਰੇ ਬੱਚੇ ਨੂੰ ਬਿਲਕੁਲ ਠੀਕ ਕਰ ਚੁੱਕਿਆ।
ओ तेरी। हाँ सुनो, क्योंकि देखो हालात तो कितना बड़ा था, क्योंकि जब पहले आए तो प्रभु ने अच्छा किया, ठीक ठाक था ये बच्चा, पर ना वजह एक महीना प्रभु की हजूरी में ना बने रहने के कारण वो हालात जो डॉक्टर ने कहा कि पहले पांच साल के पूरी उम्र,
नहीं पहले तो उसने कहा कि पाँच साल तक का ट्रीटमेंट कराओ तो
पांच साल का ट्रीटमेंट है, पांच साल तक इसका जो ये इसे हर साल ऐसे बुखार हो जाता था,
नहीं कभी छः महीने बाद कभी साल बाद हो जाता।
ऐसे मतलब ये हालात आ जाता था।
हाँ जी।
उसने कहा कि डॉक्टरों ने कहा कि इसे पांच साल तक लगातार इसका ट्रीटमेंट चलेगा, हो सकता है कि इसकी ये प्रॉब्लम कितनी साल तक रहे, उम्र भर।
उम्र भरी रहेगी।
ये देखो, पर इन्होंने सत्य को जाना और सही चीज को समझा और परमेश्वर ने अच्छा किया। पर क्या हुआ कि प्रभु के साथ ना मिले रहने के कारण अब कितनों को समझ आ रही है। अब अपने पड़ोसी को बोलो कि प्रभु की हजूरी में रहना ही तेरे लिए भला है। बोलो बोलो, एक दूसरे को बोलो, क्योंकि भला है। जो लोग दूर दूर होते हैं ना अपनी बुद्धि से, ये देखो छोटा बच्चा है, अगर ना बने रहते, देखो फिर भी परमेश्वर भला है, उसने काम किया। ये डॉक्टर बोल रहा है इसे हॉस्पिटल है जो विश्वास के साथ उस दिन ये इतने बुखार में इसे लेकर आए, डर नहीं ना रखा, विश्वास के साथ आए और खुदा की ग्रेस ने छुआ उस दिन। कितनी कंडीशन खराब थी, बोले क्या कितनी कंडीशन इस बच्चे की खराब थी, और देखो उसी दिन परमेश्वर ने छुआ। और ये देखो कितनी बड़ी बीमारी, कितना बड़ा रोग और कितना बड़ा हालात है। हो सकता है ऐसी कंडीशन में डेथ भी हो जाती है, पता है कि नहीं पता?
मौत भी हो जाती है। जो लोग हल्के में लेते हैं ना ऐसी, हो सकता है इसकी कुछ हो जाता, क्योंकि संसार में हो जाता है, वो अलग बात है कि हम प्रभु में मगर हम भी अगर सही तरीके से सही चीजें नहीं करेंगे तो क्या होगा? समझ आ रही है? अगर हम भी वो चीजें सही तरीके से नहीं करेंगे तो फिर बाद में हमें भी पछताना पड़ेगा कि हम तो प्रभु में थे, हम उसकी सच्चाई में, ये हमारे साथ ऐसा क्यों हुआ? पर हम ये नहीं सोचेंगे कि इसका कारण परमेश्वर नहीं, इसका कारण हम में। जैसे हबकूक नबी कंप्लेंट करता ना, परमेश्वर दुष्ट तेरे लोगों को निगल रहा है, मार रहा है और तू चुप बैठा है। वो कहता नहीं, मैं अपने पहरे के गुम्मट पर तैयार हूं कि कब कोई उस मन से मेरे पास आए और मैं क्या करूं, मुझे अच्छा करूं। तो परमेश्वर ने हमें अच्छे होने के लिए बुलाया कि बीमारियां, बीमार होने के लिए, हाँ, दुखों से निजात देने के लिए कि फिर से दुख आने के लिए बुलाया है। इसलिए सही से उन चीजों को पकड़ो और उन पर चलो। कितनों को समझ आ रही है? देखो परमेश्वर भला है, कितनी बड़ी ये गवाही है, छोटी नहीं है। बोलो क्या ही? पहले डॉक्टर ने बोला पांच साल तक ट्रीटमेंट, फिर उसके बाद पांच साल तक चलेगा, मगर हो सकता है कि ये ये रोग इसका उम्र भर रहे।
ਹਾਂਜੀ।
बोलो क्या है? उम्र भर रहे। पर परमेश्वर सच्चा है और सर्वशक्तिमान है। इसलिए यीशु मसीह ने कहा जो काम मनुष्यों से नहीं किससे हो सकता है, किससे हो सकता है? इसलिए उससे सब कुछ हो सकता है। क्या हो सकता है? पर हालात आने का कारण, पॉइंट नोट करना, परमेश्वर नहीं है, ये खुद है। क्योंकि हम अगर परमेश्वर के साथ गलत चीजें करेंगे, उस तरीके से नहीं चलेंगे, तो हालात आएंगे। कितनों को समझ आ रही है? मैं कहता हूं हालात आएंगे, मगर हम सही ढंग से सही चीजें करेंगे तो हमारे जीवन सेफ और सुरक्षित रहेंगे। तारीफ करो इस बात के लिए कि परमेश्वर भला है जिसने फिर से इतना बड़ा काम किया। आमीन।